Hello friends, आप सभी का मेरे इस चैनल Learn English with Divya Sharma पर फिर से स्वागत हैं। आज हम पढ़ेंगे मेरी जिजे प्राइवेट अफेर। ये चिनुवा एचेबी द्वारा लिखी गई एक शोर्ट स्टोरी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अब इस कहानी को। चिनुवा एचेबी इस पहले अपन थोड़ा पोईट के बारे में जान लेते हैं। इंट्रोड़क्शन तू दे पोईट। चिनुवा एचेबी इस दे मोस्ट इस्टिंगाइड राइटर और फिक्शन प्रों अमेरिका। इस नाइजेरिया बेस्ट नाइजेरिया में भी श्रेस्ट सहीतेकार के रूप में जाने जाते हैं। इस वेल नौन नौवेल्स आर थिंग्स फॉल एपाट, एरो ओफ गोर्ड, और मेन ओफ द पीपल। इस नौवेल्स नीन, नेमेका, ओकी, वोगव। शोट स्टोरी के चैरेक्टर है, अब स्टोरी शुरू करते हैं। नीन और नेमेका दो लवर्स होते हैं। वो लेगोस नम के जगे पर बिठे होए होते हैं। नेमेका तो सर्था सब्सक्राइब लेड़ा हैं। वो ऑट दोर हैं। तो छी कोरते हैं। एलोहें बाते हैं। यह नहीं होंगे। जब नीमन को बताता है नीम्ट को बताता है क्यों नहीं होंगे। यह अंट खिकाक्री समध्या स्वाइप्न मैस्वागी होता है। मेरे दिया तोसे लगता है कि नेमरे का यह जो बाते कर रहा है उसको मजाख लगता है वो इस बात को सीरियस नहीं लेती है और वो बोलती है कि इवो कुंपे के जो लोग होते हैं वो अण्यों के साथ तो अच्छा से बिहेव करते हैं तो फिर हमारी शादी के लिए तुम्हार मेरे खादर जुन्दा होते हैं और वो अगर इबेबो की भूमी पर रह रहे होते हैं तो उनका भीएवियर भी वेज़ती ही होता जिसे मेरे खादर का हैं किती कि मैं नहीं जानती इन सब बातों को मुझे लगता है कि तुम्हारे पिता जी तुमसे बहुत प्यार करते तो तुम्हारे शादी की इस बात के लिए तुम्हें मना नहीं करेंगे वो इस बात के लिए मान जाएंगे करो कि एक अच्छे बेटे बनके उनको एक पत्र लिख दो नेमेका कहता है कि नहीं में पत्र नहीं लिखूंगा क्योंकि जैसे ही वो पत्र खोलेंगे तो उनको बहुत बड़ा धक्का लगेगा वो वो नीन को जाके बता दे लेकिन दूसरे ही पर सोचता है कि नहीं ये बात उसको नहीं बतानी चीए और उसके फादर ने जिस लड़की को चुना होता है उसका नाम होता है वेक नाम पड़ा, उसको याद आ गए कि यह यूगोई विरंगना वोई थी जो सब लड़कों को पीटती थी, नेमेका को भी साथ में पीटती थी, लेकिन पड़ाई में बिल्कुल मूड थी, यह लड़की तुम्हारे लिए बिल्कुल सही और मैंने विभा करने का सोच लिया है, मैं सोचता हूँ कि जब तुम दिसंबर में घर आओगे, तब हम इस शादी के बारे में आगे बात करेंगे, नेमेका जब दिसंबर का टाइम आता है तो अपने घर जाता है और अपने फादर के पास जाकर के बेठा होता है, तो एक दिन तो कुछ नहीं बोलता है और नेक् मैं इस लड़की से जिससे आप शादी करवार हो, मैं उससे प्यार नहीं करता हूँ, लड़की से शादी करना एक असंबह बात है, मैं इससे शादी नहीं करूँगा, यहां आज दिन तब किसी नहीं किया है कि पहले प्यार हो फिर शादी हो, तो वो बोलता है, नेमेका कि फादर पहले जो था वो अलग था शादी का मामला और अभी जो है वो डिप्रेंट है बहुत लगते हैं कि बेटा कुछ भी विन नी है लेकिन उसका बेटा नहीं मानता है कि हम क्रिश्यन में एक अच्छी पत्नी की तलाश होती जिसका अच्छा चरित्र हो जो एक क्रिश्यन पालन पोश्चन हो लेए तो यह सारी जो खूबिया है वो इस लड़की में है तो फिर तुम क्यों मना कर रहे हो उसे बता देता है कि मैं एक दूसरी लड़की जिसमें यूगोए के जो सब गूण है उससे भी जादा उसमें गूण है और मैं उससे शादी करने के लिए वच्छन बंदू यानि मैं उससे शादी करने का प्रोमिस कर चुका हूँ कि यह बास सुनते तो उनको लगता है कि मजा कर रहा है वो उसके वापस दिरे से पूछते गबराते हुए कि क्या बूला तुमने कि वह एक अच्छी हिसाई है बेगोस में लड़कियों कि स्कुल की अध्या भिका भी है यदि तुम एक अच्छी पत्नी के योगिता समस्ते तो मैं तुम्हें बताना चाहूंगा नेमा का कि एक रिशन लड़की को कभी भी पढ़ाने नहीं जाना चाहिए बढ़ाते हैं कि ओरतों को पढ़ा अपनी चुपी रखनी चाहिए यही सबसे बड़ा धर में उनको पढ़ाने जाना यह सब एक अच्छी औरत के गुन्नी है फिर बताओ वहां किसकी पुत्री है वहां नीन आतंग है वापस विशण करते क्या तुम्हें नील एतंग है उसका मतलब है कि वहां केले बार की नीन आतंग है बोला यहां और मैं उसी लड़की से शादी करना चाहता हूं तो नेमेका को लगा कि उसके फादर अब बहुत जादा तेस के घर जाएंगे या गुस्ता करेंगे लेकिन ऐसा नहीं होता है उसके फादर विल्कुल चुपचाप उड़ते और थोड़ा गूनते और फिर चले जाते हैं और फिर उस दिन रात को उसके फादर भी ना खाना का यह सोजाते हैं और अपने बेटे से बिल्कुल बात नहीं करते हैं लेकिन नेमेका नहीं मानता है, वो बोलता है कि मैंने यह फिक्स कर लिया है, मैं उसी से शादी करूं तंगा, तो उसी के साथ रहूंगा, तो कहता है कि मुझे इससे बात भी नहीं करने, उसे खोई वए आदमी की तरह छोड़ देता है, और वो कहता है कि मैं अपना कर्तव य को बताओं कि क्या सही है और क्या गलत है, लेकिन अगर वो नहीं मानना चाता है, तो कोई बात नहीं करता है कि अब पिता जी आप जब नील को देखोगे, तो आप उससे बहुत प्यार से रहोगे, लेकिन उसका पिता जी कहता है कि नहीं मैं उससे कभी नहीं देखूंगा, वहाँ जाकर के वह नीन से शादी कर लेता है और वही रहने लग जाता है शादी के बाद वह वापस अपने फादर को पत्र भेजता और उसमें नीन और उस दोनों की फोटो भेजता लेकिन उसके फादर उसकी अपने बेटे की फोटो रख लेते हैं और नीन की फोटो वापस फाड करके और अपने बेटे के पास वापस लेटर बेज देते हैं और वो लिख देते हैं कि मुझे तुम्हारे से मतलब है, तुम्हारी वाइफ नीन से कोई मतलब ने, इसलिए उसका पिक वापस देज दिया है, मैंने, बेटे के चादी के बारे में जहां रहता है, उस जगे पर सबको पता चलता है, तो सब लोग उससे बाते करते हैं, और उ हो चुकी है, तुम अपने बेटे को किसी पास में जो डोक्टर है, उसके पास क्यों नहीं लेखे गए, तो उसके फादर बोलते हो के कि नहीं, मेरा बेटा कोई बीमार नहीं था, बेटे के पास वापस रिटन में पत्र बेजा और उसमें नीन का फोटो फाड़ करके रिट लेकिन अपने पुत्र बेटा के साथ कोई भी संबंद में रखा है, तो वह वापस रिटन में लेटर बेज देता है, कि मुझे कोई मतलब नहीं है कि तुम कहीं पर भी अपनी लाइफ बिताओ या कई पर भी गर्मी की चुट्टा बिताओ लेकिन मेरे गर नहीं आओगे त लोग के घाम के जो लोग थे वो काम करते थे तो उससे फिने नीन ने मिलना शुरू किया उन लोगों के साथ अपना विहार बढ़ाया, तो उन लोगों ने देखा कि नीन और नेमेका की लाइफ बहुत ज़्यादा खुशिशे चल रही है, तो उन लोगों ने वहां जाकर क खुशा को कुई बताया, यह सारी बात है, ओके को जाकर बताते थे तो लोगों धहरा हुध capitalism करणा और गूसा हो जाता है, तो समय बात करना मेंस भी पत्र लिखती है और उनसे लिखती है कि हमारे दो पूत्रार हैं और वह चाहते हैं कि आपने दादा जीु के पाश्त आकर तो बुड़ा आद्मी, जो होता है और मानता नहीं है, लेकिन जैसे उसे पता चलता है कि उसके पोते हैं, तो उसका थोड़ा दिल पिगलने लग जाता है, रहता है तो बार-बार ये सौचता है कि में उनके बारे में नहीं सोचूँगा, मिरको उन पोतों से भी कोई लेना द अपने घर आने की पर्मिशन देते हैं तो वो अपने बेटे की शादी के लिए मारनी जाता है शेयर लाइक डिसलाइक, सब्सक्राइब इस चैनल थेंक यू फोर वाचिंग इस वीडियो